बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नॉवल है junoon e ulfat, episode 77, तहरीर है Mehwish ali की। साहिल शाह ने इशारे पर गाड़ी पास लाकर रोकी। दरियाब ने गहरा सांस फिजा में छोड़ते गाड़ी की विंडो को नॉक किया। समन की इस दस्तक से धड़कनों में वहशत सी भर गई। इसने आहिस्ता से पहलू बदला और जल्दी से नकाब लगा लिया। हाथ में मौजूद चॉकलेट्स भीग चुके थे और इसने भी बेदर्दी से ज़िंदगी में पहली बार मुट्ठी को इस तरह सख्ती से पूरा किया था कि जैसे इसका अपना दिल मुट्ठी में कुचलने लगी हो। मन विंडो नीचे करो, साहिल इसे खामोश बैठा देख कर बोला। समन ने घबरा कर नहीं देखा। वो नहीं जानते थे इसने अपनी छोटी सी बहन पर क्या जुल्म किया है, पर इसकी नज़रों को देखते साहिल कुछ मुतफक्कर हुआ। क्या हुआ? इसका सुर्ख चेहरा देखता हुआ परेशान हुआ। कुछ नहीं, आज गर्मी बहुत है। वो सटपटा कर नफ़ी करती जल्दी से पलट कर विंडो देखने लगी। इसने जो दूसरी दस्तक के लिए गुस्सा होकर उंगली उठाई थी, विंडो के ओपन होते ही इसकी उंगली वहीं बीच राह में साकत सी रह गई। इसकी उठी हुई रुत जगह से सुरख आंखें सीधा इन आंखों से टकराई जो पहले से गुजरे पलों की अजियत से लहूनुमा थी। एक पल के लिए जैसे वक्त थम गया था। वो इतने दिन बाद इसे देख रही थी जो सुबह शाम देखती थी। बहुत खुश होगा वो। दो चार दिन से जो रुकावट डालने वाली आई थी, एक पल में लहू लहू करके इसे साइड लगा दिया था। क्या है तुम में जो मेरे दिल को भाए? समन शाह के कानों में जैसे इस तपती धूप में सूर फूंका। वो जो खामोशी से इसकी आंखों और इसके चेहरे को देखने की कोशिश में था कि इसके ज़ख्म कैसे हैं, पर इस बेहिस शख्स को सिर्फ बाहर के ज़ख्म की परवाह थी। अंदर के जो ज़ख्म इसने दिए थे इनसे जैसे इसे कोई सरोकार नहीं था। एक नफरत काटदार नज़रों से इसने दरियाब खान को नवाजते किसी नापसंदीदा शख्स की तरह दूसरे सेकंड नज़रअंदाज किया। मुझ में कुछ हो यूं ना हो तुम्हारे दिल को भाने के लिए दरियाब खान, पर समन शाह को अब कभी तुम नहीं भा सकती। वह नम आंखों से सोचती मोबाइल को ऑन किया। जैसे ही इसने मोबाइल को ऑन किया, टिंग टिंग की मखसूस नोटिफिकेशन की आवाज़ से गाड़ी की फ़िज़ा गूंज उठी। क्या हुआ? खैरियत? अपनी बहन की बात को समझते हुए बिलाकर साहिल शाह ने बड़े होने के नाते खुद ही पहल कर दी। बेशक वो अपनी बहन को जान से अजीज तर रखा हुआ था, पर इन कज़नों को भी अपने दिल इसने दिल में कम नहीं रखा था और है। केस के सिलसिले में तफ्तीश हो रही है। कॉलेज से लड़की को किडनैप किया गया है कल, और हमें इतला मिली है यहाँ से गुजर रहे हैं। सारे स्टॉप गाड़ियों बसों की चेकिंग करवा रहे हैं। मैंने आपकी गाड़ी को नहीं देखा नहीं, माजरत। वो विंडो पर झुक कर एक चटकती मगर गहरी तफ्तीशी नज़र इसके मोबाइल की स्क्रीन पर डालता साहिल शाह से बोला। इसका विंडो पर झुक आना इसने भी मोबाइल की स्क्रीन में देखा था और चेहरे पर नागवारियत सी फैल गई इसकी। अच्छा अच्छा ठीक है, चाहे तो कर लो चेकिंग मेरी गाड़ी की भी, साहिल ने समझ कर सर हिलाया और शरारत से कहा। दरियाब हंस कर एक सरसरी नज़र इसके मोबाइल पर चलती उंगलियों पर डालता पीछे हुआ। जिन्हें हम जानते हैं उनसे क्या तफ्तीश करना, इसने कहने के साथ गाड़ी पर हाथ रखकर जाने का इशारा दिया। साहिल शाह ने सर इस बात में हिलाते हुए गाड़ी आगे बढ़ाई। सर ये देखें। दफ्तन फिजा में इंस्पेक्टर की आवाज़ चीख नुमा गूंजी। दरियाब ने चौंक कर गर्दन घुमाई तो दूर से भागती हुई गाड़ी को पाया जिसकी तरफ इसके ऑफिसर भाग रहे थे। दरियाब ने फ़ौरन से अपनी गन निकाली और इसकी तरफ दौड़ लगाई। इसकी गाड़ी के टायर का निशाना भागते हुए लिया और ट्रेलर पर उंगली रखते पीछे को जोर दिया। एक धमाकेदार ठा की आवाज़ से फिजा वहशतनाक हो गई। अचानक इस धमाके वाली आवाज़ पर अपने ख्यालों में मोबाइल को थाम कर बैठी समन की चीख गूंज उठी।
भाई भाई दरी। वो तड़प कर अपने भाई की तरफ पलटी और वहशतज़दा होकर बोली, कहीं इसे तो नहीं लगी इसका दिल खून खून हो गया सोचते। रिलैक्स, इसे कुछ नहीं हुआ, रिलैक्स मन। इसकी हालत देखते साहिल ने इसका सर सीने से लगाकर सर पर बोसा दिया। भाई गाड़ी रोकें और देखें भाई क्या हुआ, प्लीज़ प्लीज़ ये, ये गोली की आवाज़। वो रोती हुई अपने भाई के सामने गिड़गिड़ाई। साहिल परेशान मुतफक्कर अपनी सारी कैफियत छुपाकर सर हिलाता हुआ गाड़ी झटके से रोककर इसके हाथ पर बोसा देता बाहर निकल आया। दूसरी तरफ तड़प कर समन भी बाहर आ गई थी। इसने बाहर आते इसकी तलाश में नजरें दौड़ाई तो दूर, बहुत दूर इससे वो गाड़ी के घेरे खड़े थे। वह दूर से ही अपने दराज कद, वसी तवाना जिसामत, सफ़ेद और सुर्ख रंगत की वजह से सब में नुमाया था। इसकी आंखों में अपनी बेबसी पर आंसू टूट कर गिरे। इसे एहसास हुआ कि हाँ, वो ठीक कहता था, वो बिल्कुल एक कमज़ोर बुज़दिल लड़की है। वो एक इंसान की ठोकर मारने के बाद भी इसके लिए तड़प गई। इसमें इसका तो कसूर नहीं था, वो तो अनजान थी दिल से कि ये बेबस भी होता है किसी के लिए, ये लगाया भी जाता है किसी से। इसने क्यों छुआ इसे, क्यों इस तन मन पर अपनी मोहर सब्त की, क्यों इसके कानों में सरगोशियाँ की? वो तो मासूम थी। इसने तो ये तय किया था कि वो दिल जीतेगी या ख़त्म करेगी। वो ये तय करके तो इसके आस्ताने में नहीं गई थी कि वो दिल हारेगी, बल्कि इसने दिल हारा भी नहीं था इस बेहिस पत्थर शख्स पर। इस शख्स ने इसका दिल नोचा था, कुछ दिन बहलाता रहा, खेलता रहा और जब इसे एहसास हुआ कि ये तो कुछ नहीं गोश्त का लथड़ा है तो बस नोच कर मसल दिया पाँव तले। चलें भाई, वो खुद पर जब्त करती अपनी बेवकूफ़ हरकत पर इस्तिहज़ाइया हंसती गाड़ी में जाकर बैठी। दरियाब ने नजरें बेसाख्ता उठाई तो सामने साहिल शाह को पाया। वो मुस्कुराकर इन्हें हाथ से जाने का इशारा करने लगा। साहिल सर हिलाकर मुतमईन होता वापस गाड़ी में आकर बैठा और एक नज़र खामोश समन पर डालती गाड़ी स्टार्ट की। पसंद करती हो? दफ्तन ये गाड़ी में साहिल शाह की पुरसोच गंभीर आवाज़ ने समन को मुतवज्जा किया। इसे ताज्जुब या घबराहट नहीं हुई क्योंकि दोनों बहन भाई हर चीज़ शेयर कर लेते थे। ऐसे सवाल पूछना या इनकी ख्वाहिश पसंद को जानना साहिल शाह का हक था, जो कि इसकी बहन ने इसे सौंपा था। वो जानती थी जैसा तड़पती महबूबा वाला इसका रिएक्शन था, डैम श्योर वो ज़रूर पूछेगा ऐसा सवाल। इसमें ऐसा है क्या कि समन शाह इसे पसंद करे? इसने मुस्कुराहट दबाकर अपने भाई से पूछा। साहिल ने चूम कर देखा, दूसरे लम्हे कहकहा लगा उठा। अच्छा खासा हैंडसम ऑफिसर है, वो शरारत से बोला। हुस्न का मुझे अचार डालना है क्या? आपको आपकी बहन का मालूम है, वो बटी हुई चीज़ें या उतरन पसंद नहीं करती और दरियाब खान भी उतरन से कम नहीं। वो नखूत से नाक चढ़ाकर कहती बाहर देखने लगी। साहिल शाह ने कुछ हैरत से इसे देखा, पर कभी कभी ऐसा भी होता है कि जो लोग किसी को खोते हैं उन्हें काफ़ी तजुर्बा होता है मोहब्बत का। अगर इन्हें दूसरी मोहब्बत हो जाए तो इनकी मोहब्बतों में शिद्दतें आ जाती हैं। वो खोने के डर से काफ़ी पोजेसिव हो जाते हैं। जब ठोकर लगती है तो किसी दूसरे की कैफियत महसूसात समझ आती हैं। इसने अपनी सोच मुताबिक कहा, नहीं भाई, मोहब्बत पहली और आखिरी होती है, दूसरी मोहब्बत कुछ नहीं, वो मोहब्बत नहीं ज़रूरत होती है। वक्त के साथ ख़त्म हो जाए तो बेकार नापसंदीदा वजूद। रही ठोकर की बात तो ठोकर लगने से इंसान सिर्फ अपना दर्द महसूस करता है, किसी दूसरे का नहीं। हम इंसान हैं, नादान हैं, हम उम्मीद मान लगा बैठते हैं जब जानते हैं कोई किसी का नहीं होता।
समझ तभी हमें आती है जब हम ठोकर खाते हैं और समझ सिर्फ अपनी आती है कि ये दर्द मुझ, मिला मुझे और इस दर्द से मुझे कितना दर्द महसूस हुआ। ये नहीं सोचेंगे ऐसा दर्द इसे भी तो देगा, दे दिया, इसकी क्या कैफियत होगी। नहीं, इंसान को इससे सरोकार नहीं होता, वो सिर्फ अपना सोचता है, खुद को महसूस करता है। ऐसे कोई नहीं समझते। अल्फाज से समझ जाने वाले इंसान होते तो आज सड़कों पर स्याह रात में अकेले इंसान किसी कोने में न बैठे होते, बल्कि हर कोई ज़मीन को छुए बगैर गाड़ियों में दौड़ रहा होता। पर हम इंसान हैं, इतनी आसानी से कैसे समझ लें किसी और के तजुर्बे को, या कैसे बचाएं किसी दूसरे को ऐसी ठोकर से। हमें अपना तजर्बा सबक देता है, वैसे ही जैसे किसी दूसरे का दुख हम नहीं समझ पाते, किसी दूसरे की हालत हमें हमारी समझ से बाहर होती है, हम महसूस नहीं कर पाते क्योंकि इनमें हमारी महसूसात नहीं। वैसे ही किसी दूसरे का तजुर्बा हमें कुछ नहीं सिखाता जब हम खुद ना ठोकर खा लें। अल्लाह पाक ने हमें सबसे ज़्यादा अक्लमंद बनाया है, पर अजीब है हमारे हम हमारे पास अकल होकर भी हम अक्ल नहीं। हम दलदल के पीछे भागने वाले हैं, जानते हैं निकल जाएगी, पर इसकी बनावट बहुत खूबसूरत है, करीब से जाकर देख लेने में क्या जाता है। वो खोई खोई सी बोली। मुआनी से एहसास हुआ वो कहाँ से कहाँ निकल गई है। फ़ौरन से खामोश हो गई, अपने भाई को देखा। तुम्हें ऐसी गहरी बातें कैसे करने लगी? साहिल ने हैरत से इसे देखा। समन फ़ौरन से कहका लगा उठी। कोई गहरी बातें नहीं, बस जो मुँह आया कह दिया। आखिर रोटी तो मैं भी खाती हूँ, वो हंसते हुए बोली। वो ये नहीं कह पाई कि ठोकर जब लगती है तो इस इंसान को दुनिया भर की समझ आ जाती है। पानी लाऊं? वो टाई की नॉट ढीली करता सोफे पर बैठा। रोहा बालों की जल्दी जल्दी से चोटी बनाकर इसके पास आकर बोली। हम? साहिल शाह बगैर आंखें खोले जवाब दिया। वो फौरन से साइड टेबल की तरफ लपकी, पर वहां जग खाली पाकर वो एक नज़र इनकी बंद आंखों पर डालती गिलास जग उठाकर बाहर की तरफ भागी। संभल कर जाओ। इसके भागते कदमों की आवाज़ सुनकर इसने पीछे से झटका। रोहा की एकदम से रफ्तार सुस्त पड़ गई। कैसा रहा दिन? वो किचन की तरफ जा रही थी, तभी बीच में इसे सम्मन मिल गई। इसके सलाम का जवाब देते इसने मुस्कुराते पूछा, अच्छा था आप गई नहीं अस्पताल? सम्मन ने इसे सुबह वाले कपड़ों में देखते पूछा, तुम्हारे भाई आए अभी हैं? वो जब कहेंगे तब जाऊंगी, इसने मुस्कुराते जवाब दिया। हाँ भाई ने कहा था तुम्हें लेकर जाएंगे, मैं समझी चले गए होंगे अभी, वो सर हिलाकर बोली। वैसे कहीं वो वाली बात तो पहले कंफर्म नहीं करने जा रहे। समन इसके पीछे पीछे किचन में आकर सरगोशियाना बोली, कहीं इसकी माँ ना सुन ले। कौन सी वाली बात? फ्रिज से पानी की बोतल निकाल कर फ्रिज बंद करती वो इसकी तरफ पलट कर नासमझी से पूछने लगी। साथ ही ट्रे उठाकर पानी का बड़ा ग्लास इसने ट्रे में रखा। अभी ने सुना भाई तुम्हें भागते देखकर गुस्से से बोले संभल कर, और फिर अचानक इन्होंने रात को मॉम से कहा वो तुम्हें अस्पताल लेकर जाएंगे। इस सबको मैं क्या नाम दूं, क्या नाम दूं? इसने अपने बाजू पीछे आकर रोहा के गले में डालकर गुनगुनाते हुए पूछा। रोहा ने पहले इसकी बात पर फिर साहिल के एहतियात पर गौर किया तो सुर्ख पड़ गई। दिल बेसाख्ता धड़का था। नहीं, डिलीवरी के लिए जा रहे हैं आज, ये पाँच चार पाँच साथ लाएंगे, वो जले दिल से कहती इसके बाजू झटक कर आगे बढ़ी। पीछे सम्मन ने इसके जवाब पर जानदार कहका लगाया। ओए होए भाभी जी, आप तो बड़ी फास्ट सर्विस निकली, समन ने पीछे आते छेड़ते हुए कहा। मामा अपनी बेटी को समझाएं, रूहानी से पीछे आते देखकर रूम में बैठी जरीशा को, को पुकारते कहा। पता नहीं क्या बकवास करती जा रही है, लगता है दरियाब भाई ने बहुत कुछ। वो भी कोई बेबाक जुमला कहकर समन का पारा हाई करती इससे पहले सामने सीढ़ियाँ उतरते साहिल शाह को देखकर इसकी बोलती बंद हो गई। क्या है, क्यों चीख रही हो? इसने नीचे आते रोहा से गुस्से में पूछा। भाई मैंने पूछा कि क्या हुआ, तबीयत तो ठीक है, क्यों अस्पताल जा रही हो? तो इसने शर्माते कहा खुशखबरी है। फिर मैंने हैरत से पूछा कैसी खुशखबरी? जो अस्पताल जाकर मालूम होगी। इस पर मेरे सवाल से मॉम को बुला रही है, मैंने कुछ गलत कह दिया? साहिल शाह के सवाल पर रोहा को बौखलाते देखकर समन ने फौरन से मासूमियत के रिकॉर्ड तोड़े और आंखें पटपटा कर बात मुकम्मल की। साहिल शाह की चुभती हुई नजरों से रोहा की रंगत फीकी पड़ गई। मैं, मैंने कब? इसने सदमे की कैफियत में पलट कर समन को देखा। ये तो इसने जिक्र किया था खुशखबरी का। भैया कैसी खुशखबरी? मन इसकी तरफ देखकर मासूमियत मासूमियत से मुस्कुराई। कुछ नहीं बेटा, कुदरती खुशखबरी है। इसने दूसरा जुमला मध्यम पर जान बूझ कर रोहा को सुनाते हुए कहा और पानी का गिलास उठाया। समन ने कुछ नहीं बेटा के आगे कान लगाकर सुनना चाहा पर नाकाम हो गई। अलबत्ता शर्मिंदगी से रोहा ने साहिल शाह के आगे नजरें झुका दी। मैं बाहर इंतजार कर रहा हूँ, जल्दी आ जाओ और अपनी पिछली रिपोर्ट्स भी साथ लाना। वह इसे हुक्म देता ग्लास इसकी थामी हुई ट्रे में रख कर आगे बढ़ा और समन के गाल को छूकर अपनी माँ के रूम की तरफ चला गया। भाई ने क्या कहा था सरगोशी में? साहिल की अपनी माँ के रूम में गायब होते ही वो लपक आई रोहा के पास और तजस्सुस से पूछा। रोहा ने इसे देखा, इन्होंने कहा हमारे बच्चों की इस पुप्पो कुटनी का गला घोंट दूं। वो इसके मुंह पर फाड़ खाने वाले अंदाज में गोया हुई। समन पहले तो सटपटाई पर जैसे इसका सुरख तपा तपा चेहरा देखा कहका बुलंद लगाया। पकड़ो इसे। वो इसे घूरती ट्रे थमा कर सीढ़ियों की तरफ बढ़ गई। समन हंसती हुई किचन में आई और ट्रे रखकर काउंटर से कमर टिका कर खड़ी हो गई। अस्सलाम वालेकुम। वो चेंज करके चादर पहनकर रिपोर्ट्स उठाए बाहर आई थी। अभी सामने गेट से गाड़ी अंदर दाखिल हुई और आकर पोर्टिको में रुकी। ड्राइवर ने जल्दी से बाहर बाहर निकलकर गाड़ी का डोर खोला, जिसमें से आयशा खान अपनी चादर संभाल कर बाहर निकली। साहिल ने देखते सलाम किया और आयशा खान साहिल रोहा को वहां देखकर खुश हुई। वालेकुम सलाम, कैसी हो दोनों, कहीं जा रहे हो? साहिल रोहा के सलाम का जवाब देकर वो इनकी तरफ आ गए और साहिल के दुआ के लिए सर बढ़ाने पर इन्होंने सर पर हाथ फेरते दोनों को दुआएं दी। अल्लाह का शुक्र है, आप सुनाएं तबीयत कैसी है आपकी? आपी तकवा ज़ैदी ने बुलाया था इसके चेकअप के लिए, तो इन्हीं के पास लेकर जा रहा हूँ। साहिल ने जवाब देकर रोहा के हाथ से रिपोर्ट दी। अच्छा अच्छा सही, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक शिफा का आमला अता फरमाए। पूरी सफ़ेद होती जा रही है, खून की भी कमी लग रही है मुझे। वो साथ खड़ी रोहा की आंखों में देखती मुतफक्कर होकर बोली। जी आप ही को बताया तो इन्होंने कहा ले आऊँ, मैं देख लेती हूँ, इसलिए ऑफिस से हाफ डे लेकर आया गया। चलो अल्लाह के अमान में जाओ, खैरियत से खुश रहो। मैं अस्पताल से ही आ रही थी, सुबह वहीं थी, अब घर जा रही थी, पर सोने सोने घर में दिल नहीं लग रहा तो यहीं आ गई। साहिल ने देखा बात करते इनकी आंखों में नमी आ गई, जबकि लबों पर नरम सी हमेशा से रहने वाली मुस्कुराहट थी। वो औरत जिसे दानियाल खान सजा कर अपनी नज़रों के एसार में रखा था, आज सादा कपड़े, उदास आंखों, मुरझाई सी सूरत और वीरान जगहों से भाग रही थी। साहिल के दिल को कुछ हुआ, इसने आगे बढ़कर इनके हाथों को थामा और इनकी पुश्त पर अपने होंठ रख दिया। आपका ही घर है, जब दिल चाहे आए, हमारे दिलों में है। इंशाअल्लाह अंकल भी जल्दी ठीक हो जाएंगे। आयशा इनकी मोहब्बत पर आबदीदा हो गई।
खुदा ने बहुत खूबसूरत फैमिली से नवाजा था, इनका जितना शुक्र अदा करती उतना कम था। ध्यान से जाओ और खैरियत से वापस आओ और तुम अपना ख्याल रखा करो। अभी से यह हालत है, इतनी सादी नई नवेली दुल्हनों को अच्छी नहीं लगती। अभी हमें दादी बनना है, हिम्मत करो, जीना सीखो। इन्होंने आगे बढ़ते रोहा का चेहरा हाथों के प्याले में भरा और प्यार भरी सरजिश करती बोली। वो क्या कहती, सब जाने आज क्यों खुशखबरी के पीछे पड़े थे, जबकि शाहू ठीक कह रहे थे कि कुदरती हो सकती है सब। वो निगाहें शर्म से झुका गई। साहिल इसके सादा से सरापे को देखता जाकर गाड़ी का डोर खोलने लगा। बन संवर कर रहोगी तो शोहर को अच्छा लगेगा। बाहर ना सही पर घर जब वो घर आए तो कुछ तैयारी कर लिया करो। अपना ख्याल रखो ज़्यादा। आयशा ने इसकी पेशानी चूम कर इसे भी साहिल के पीछे भेजा। वो फरमाबरदारी से सर हिलाकर वहां से जल्दी से आगे बढ़ी, कहीं फिर ये भी खुशखबरी ना पूछ लें। इसने गाड़ी का डोर खोलना चाहा तभी पीछे से इसने आकर इसके लिए ही खोलना चाहा। दोनों की एक ही कोशिश की वजह से रोहा का हाथ इसके हाथ के नीचे दब गया। इसका दिल चाहा इसके चौड़े हाथ में अपना हाथ देकर इसके हाथों की हिद्दत को महसूस करे, पर दिल के अरमान दिल में दबाकर डोर खोलने पर वो अंदर बैठ गई। इसे सर को देखते साहिल खामोशी से दरवाज़ा बंद करता दूसरी तरफ आया और आकर अपनी सीट संभालते गाड़ी स्टार्ट की। जो भी तकलीफ महसूस होती है आप ही को खुलकर बताना, हम करने की ज़रूरत नहीं वहाँ। गाड़ी गेट से बाहर निकालते इसने संजीदगी से इसे समझाया। वो सपाट संजीदा भारी आवाज़ पर नजरें उठाकर इसे देखने लगी, पर वो इसकी तरफ अब मुतवज्जा नहीं था, कान में ब्लूटूथ सेट कर रहा था। सफ और फिर सूट ड्रेस में मलबूस लंबा चौड़ा स्याह घनी दाढ़ी घनी मूछें अन्नाबी लब पवस्त किए अपने मखसूस स्टाइल में स्याह घने बाल सेट मगरूर नाक संजीदा सपाट तासरात वाली क्रिस्टल जैसी ग्रे आंखें सामने टिकाए ड्राइविंग करने में मसरूफ था। सारे कज़न में बड़े होने की वजह से इसने नोट किया था सब इसकी बहुत इज्जत करते थे, एहतराम से भाई कहकर बुलाते थे। इसने इसके बाजुओं को देखा, सोचकर इसका दिल धड़क गया जब निकाह वाली रात वो इसके चौड़े बाजुओं में आई थी। इसकी निगाहें इसकी चौड़ी कलाई पर आई जिसमें ब्रांडेड घड़ी बंधी हुई थी। वो महारत से स्टीयरिंग व्हील घुमाता ड्राइव कर रहा था। रोहा ने गहरा सांस भरकर इसकी गर्दन को देखा। वहां से निगाहें फिसल कर जैसे इसके जेब पर आई। सिगरेट के पैकेट का कोना देखकर इसका धड़का दिल जल बन गया। अभी फिर से पीना शुरू कर देंगे वो सोचकर लब दांतों में दबाए विंडो से बाहर देखने लगी। अगर मैं छुपा दूं, इसके दिमाग में ख्याल आया। इसके साथ दिल की धड़कनें भी तेज होगी। इसने चोर निगाहों से पहले साहिल शाह को फिर जेब से नुमाया होते पैकेट को देखा। इसे अपने गोद से हाथ उठाकर सीट पर नामहसूस तरीके से रख दिया और सामने देखती साथ चोर निगाहों से पलकों की ओर से साहिल को भी देखने लगी जो कि किसी की से बातों में मसरूफ था। इसका हाथ उंगलियां कांपने लगी, माथे पर नन्हे नन्हे पसीने आ गए। दिल भी बुरी तरह से घबरा रहा था, पर एक हिम्मत थी जिसके सहारे वो ये कर रही थी। आहिस्ता आहिस्ता हाथ बढ़ाकर इसने इसकी जेब से बिल्कुल पास कर दिया। साहिल शाह के एक सरसरी नजर दूसरी तरफ डालने पर रोहा ने जल्दी से पॉकेट बाहर खसकाया और आहिस्ता से चोटियों पर पकड़कर बाहर खींच लिया। इसका दिल इस कदर खौफ से तेज धड़क रहा था कि कनपट्टी में सुनाई देने लगा, फिर भी वो बाज नहीं आई। साहिल शाह की गर्दन मोड़ने से पहले हाथ चादर में छुपाकर वापस गोद में रख लिया और पॉकेट दूसरी तरफ मुंतकिल करते हुए बाहर देखती गहरे गहरे सांस ले खुली फिजा में लेने लगी। जिंदगी की पहली चोरी जिसने जान निकाल दी इसकी। वो आंखें मूंद कर एक गहरा सांस लेती खुद को रिलैक्स करने लगी। क्या हुआ? Are you fine? इसकी सांसों की आवाज़ पर साहिल ने मुतफक्कर होकर पूछा। इसने इनहेलर के लिए आंखें दोहराई आसपास पर वो कहीं नहीं मिला। रोहा ने चौंक कर इसे देखा। साहिल इसके चेहरे पर पसीने होले कांपते हाथ देखता चौंक गया। रोहा ने इसकी आंखों में देखा। इस रात के बारे में इसने कोई भी सवाल जवाब नहीं किया था इससे। अलबत्ता वो सर सपाट होकर भी केयर कर रहा था इसकी, पर यह भी था इसने इसे ऐसे नज़रअंदाज किया था बीवी के नज़रिए से जैसे रात को कोई वजूद ही नहीं रूम में। सांस नहीं आ रही। रोहा ने गहरे गहरे सांस लेते नम आंखों से इसे देखा।
एक चोरी के बाद ये दूसरा गुनाह था जो वो झूठ बोलकर कर रही थी। इनहेलर नहीं लाई साथ? साहिल ने परेशान होते पूछा। नहीं वो शर्मिंदगी से गहरा सांस खींचती रोने लगी। रो नहीं, गहरे सांस लो, शाबाश। कॉल डिस्कनेक्ट करते इसने कान से ब्लूटूथ निकाला और इसका गाल थपथपाया। सांस नहीं आ रही। वो भीगी पलकों से इसे देखती बोली सा, बोली साहिल ने गाड़ी की स्पीड स्लो की तो पीछे से तेज गाड़ियों की आवाज़ आने लगी। इसका दिल किया गुस्से से जाने क्या कर दे, पर खुद पर जब्त किए बैठा रहा। इसने आसपास मदद के लिए कुछ ढूंढना चाहा पर कुछ ना मिला। वहाँ इसकी गाड़ी रुकी क्योंकि ट्रैफिक सिग्नल रेड हुए थे। सारी गाड़ियां रुकी। साहिल ने शुक्र खुदा का किया और रोहा की तरफ पलटा। अब ठीक है सब? नहीं, वो नफ़ी में सर हिलाने लगी। साहिल ने लब भींच कर इसकी पुश्त को सुलाया। निगाहें जूं ही विंडो की तरफ उठी तो सामने ही बाइक पर बैठे लड़कों को रोती हुई रोहा को देखता पाया। इसकी आंखों में जैसे खून उतर आया। रोहा ने इसकी नजरों के ताक़ुब में देखा। वो लड़के भी रोहा को देखकर मुस्कुराए। साहिल का दिल किया बाहर निकलकर दोनों का मुंह फोड़ दे। इसने झटके से घूरते हुए विंडो बंद की। वो दोनों भी खुद को गलीज़ और गज़ब से घूरते साहिल शाह को देखकर सरपटा गए। तेज सांस लो। इसने गुस्सा तो रोहा पर भी आया देखा क्यों इसने बाहर जिसकी वजह से वो दोनों खबासत से मुस्कुराए थे। इसकी करीब से गरज पर वो सांस ले क्या लेती उल्टा सांस रोक कर इसकी आंखों में स्याह फैली आंखों से देखने लगी। ठीक हो गई, आ रही है सांस। वो इसकी नाक मुंह के सामने उंगली रखकर इसकी पटर पटर स्याह घूरते नैनों में देखते बोला। रोहा ने खफीफ सी सर को नफ़ी में जंबिश दी। इसकी कलून की खुशबू से इसकी सांसें वाकई बंद होती धड़कनें तेज़ हो रही थी। साहिल अपनी शेव पर हाथ फेरता पीछे हुआ। रोहा ने इसे पीछे होते देखकर गहरा सांस खींचा। साहिल ने इसे देखते हाथ बढ़ाकर अपनी तरफ वाला भी विंडो बंद कर दिया। अब ठीक है, वो आईब्रो उचकाकर बोला। रोहा को घबराहट होने लगी। झूठ जैसे गले पड़ने लगा था इसके। हाँ हाँ तो थोड़ी थोड़ी आ रही है। वो इसकी आंखों में देखते दूसरे हाथ की मुट्ठी सिगरेट का पैकेट दबोचे अपना निचला लब दांतों में दबा गई। कोशिश करो जल्दी ही हॉस्पिटल पहुंचते हैं। लाइट के ग्रीन होते इसने गाड़ी आगे बढ़ा दी। इसका दिल जो सुस्त पड़ा था कुछ सोचकर एकदम से खाली खाली हो गया। आंखों से आंसू तेजी से गालों को भिगोने लगे। यहाँ से आप मुझे घर छोड़ देंगे? वो इसकी तरफ देखे बगैर बोली। कौन से घर? साहिल शाह ने जेब में हाथ डालकर सिगरेट के पैकेट को ढूंढना चाहा पर इसे एहसास हुआ शायद घर ही छोड़ कर आया है, मॉम वालों के घर। इसने थोड़ी सी विंडो नीचे की और बाहर देखने लगी। ठीक है। वो बगैर पूछे वजह जाने खामोशी से सर इस बात में हिलाकर वापस से ब्लूटूथ उठाकर कान में लगाए दूसरी तरफ से वापस से राब्ता कायम किया और इसकी बातों का जवाब देने लगा। रोहा ने इस बेहिसी नज़रअंदाजी पर सख्ती से आंखें मीची। वो जानती थी वो बहुत गलत कर रही है इसके साथ, पर वो क्या करे, मजबूर थी। इसे एहसास हुआ था जैसे इसकी सास को भी लग रहा था जैसे गलत, जैसे दोनों की शादी करवाकर दोनों के साथ नाइंसाफ़ी की गई है। इसका ससुर इसे पास बिठाकर इसकी खामोशी की वजह पूछते कोई गेम खेल लेते। वो जैसे इसका दिल इस घर में बहलाने की कोशिश करते। अब तो समन भी आ गई थी। इसकी ननद कम दोस्त ज़्यादा थी। वो सब ठीक था, एक ना था तो इनका रिश्ता अज़वाज ज़िंदगी। वो जब हॉस्पिटल के पार्किंग एरिया में रुके, रोहा ने सिगरेट का पैकेट चादर में छुपाया और इसके डोर खोलने हाथ थामने पर वो बाहर निकल आई। सब ठीक है ना? वो इसका सुर्ख भीगा चेहरा देखता परेशान हुआ। जी। इसने इस बात में सर हिलाया तो वो रिपोर्ट्स थामे इसे अस्पताल के अंदर ले गया। इसका चौड़ा हाथ इसके शानों के गिर्द था। वो इसे लिए अस्पताल के अंदर दाखिल हुआ। कितनी नज़रों के हिसार में आ गए थे वो दोनों। साथ चलता वजूद लड़कियों की नज़रों के हिसार में था और रोहा का दिल कर रहा था सबकी नज़रों में पेट्रोल छिड़क कर इसकी जेब से लाइटर निकाल कर आग लगा दे।
तुम बैठो मैं देखता हूँ आपी आई हैं। वो इसे राहदारी में बेंच पर बिठाकर कहता आगे बढ़ गया। रोहा सर हिलाती बैठ गई उसे जाते हुए देखती रही। मान पास आकर किसी वजूद के बैठने पर इसने चौंक कर देखा। हाय लड़की थी जिसने रोहा को देखकर मुस्कुराते कहा था। जवाबन रोहा भी मुस्कुराई और इस लड़की का हौसला बढ़ा। वैसे ये कौन थे? भाई थे तुम्हारे नंबर सॉरी मतलब नाम क्या है इसका? इसे नज़रों से ओझल हुए साहिल शाह का इशारा दिया। भाई होंगे तुम्हारे, शौहर है मेरे। वो गुस्से से नीची आवाज़ में इस लड़की पर दहाड़ी। इस लड़की की तो लफ्ज़ शौहर पर रंगत ज़द हुई थी। अलबत्ता वहाँ से गुजरते हुए लोगों ने भी हैरत से इन्हें देखा। चीख क्यों रही हो? मैं कौन सा खा रही हूँ? वो लड़की रोहा को घूरती हुई वहाँ से उठी। रोहा का दिल किया मुँह नोच ले इसका। वो मुट्ठियाँ दबाए इसे घूरती रही। रूह। मान भारी आवाज़ पर चौंकी। जी। वो साहिल शाह को देखे बगैर बोली। आओ। वो इसके चेहरे के तासरात पर मुतबस्सिम होता हाथ थामने लगा पर इसने अपना हाथ पीछे कर दिया। सियाह आंखों में ढेर सारा पानी जमा किए वो इसके स्याह बूटों को देख रही थी। साहिल शाह ने गहरा सांस भरकर आस-पास पर एक नज़र डाली। कुछ दूर वो लड़की भी खड़ी इसे देख रही थी। साहिल के देखने पर दिलकशी से मुस्कुराई। मैं इसका मुँह नोच लूँगी। वो गुस्से से उठी। दूसरे ही लम्हे साहिल ने झुककर झटके से इसे बाहों में उठाया और आगे बढ़ा। वो शशर रह गई। क्या हुआ इसे साहिल? पाँव की मदद से अंदर दाखिल होते साहिल शाह की बाहों में रोहा को देखकर तकवा ज़ैदी घबरा कर अपनी चेयर से उठी। आप देख लें बीच राह में अचानक सांसें रुक रुक गई थी। इसे दीवार के साथ लगे बेड पर लिटाते हुए इसकी आंखों में देखकर कहा और पीछे हो गया। रोहा को जाने क्यों इसका लहजा चुभता हुआ महसूस हुआ। इनहेलर नहीं था पास। तकवा ज़ैदी रोहा के पास आई। इसने उठकर बैठना चाहा पर इन्होंने इसे लेटे रहने का इशारा दिया। नहीं। साहिल नफ़ी में सर हिलाता जेब में हाथ फंसाकर खड़ा हो गया। रोहा ने इसके हाथ की हरकत को देखते सिगरेट का डब्बा अपनी कमर के नीचे छुपा दिया। फिर खुद सांस बहाल हो गई। इन्होंने चौंकते पूछा। रोहा सटपटा कर सर इस बात में हिला गई। बहरहाल झूठ बोला था। अब इस झूठ को खींचना था। हुआ तो कुछ नहीं, बस गुनाह ही बढ़ रहा था। जिसके लिए सांसें रोकी थी उसने तो एक गलत निगाह भी न डाली। वो अपने भरम आप रखने लगी। ये तो बहुत अच्छी बात है। तकवा ज़ैदी खुश होने लगी। साहिल ने गला खनकार कर सर हिलाया और नज़रें इर्द-गिर्द डाली। रुको। वो छत से कपड़े उतार कर नीचे उतरने के लिए सीढ़ियों की तरफ बढ़ी थी जब अचानक तेज़ी से सीढ़ियाँ चढ़कर वो इसके सामने आ गया। जी। वो इस वजूद के अचानक सामने आने पर हैरान होती इसकी स्याह आंखों में देखने लगी। दिलशेर कल तुम्हें कहाँ लेकर गया था? वो सर्द लहजे में घूरते बोला। तौकी ने ठिठक कर इस सवाल पर इसे देखा। आप कौन होते हैं पूछने वाले? इसे बिल्कुल पसंद नहीं आया था इस इंसान का यूं सामने आकर पूछना, वो भी इसकी प्राइवेसी के बारे में। वो नागवार नज़र से नवाजती दुपट्टा सर पर सीधा करके इसकी दूसरी तरफ से जाने लगी। तुम साम ज़ैदी के साथ आई थी ना दिलावर के घर? इसकी सर्द आवाज़ खुली फ़िज़ा में गूंजी। तौकी मुँह के बल अचानक सीढ़ियों पर गिरती अगर वो बर-वक्त इसकी कलाई को पकड़ कर वापस न खींचता। तुम्हें कैसे मालूम? इसने संभल कर सफ़ेद पड़ते अपनी कलाई इस अनजान की गिरफ्त में देखते झटके से इसके चौड़े हाथ की गिरफ्त से छुड़वानी चाहिए पर इसने पकड़ मज़ीद सख्त कर ली और इसकी नीली आंखों में देखा। तौकी को लगा इसकी कलाई की हड्डियां चटक कर टूट जाएंगी। वो दर्द से कराह कर कलाई को हरकत देने से बाज़ आ गई। कौन हो तुम? वो हरासां नज़रों से इसे देखने लगी। पहले मेरे सवाल का जवाब दो। जैकी ने इसकी खूबसूरत आंखों में अपना खौफ देखते मुस्कुरा कर कहा।
मैं दिल को बताऊँगी। वो रोती हुई बोली। शौक से बताना। फिर मैं ये बताऊँगा कि तुम जो इसे साइम ज़ैदी के साथ आने का चूना लगा रही हो, मैं सच फ़ाश कर दूँगा। और ये मत सोचना कि वो झूठ बोलने वालों को बख्श देगा, जान निकाल देगा तुम्हारी, क्योंकि वो पहले जैसा दिलावर नहीं, ना ही वो तुमसे कोई मोहब्बत करता है, इसलिए दूर रहो इससे। अब अगर मैंने तुम्हें इसके करीब आते देखा, नुकसान तुम नहीं कोई और उठाएगा। वो इसकी तरफ झुका, सर्द लहजे में वार्न कर रहा था। तौकी की हैरत खौफ से फैली आंखें इस पर टिकी हुई थी। बहुत खूबसूरत हो गई हो, वो इसकी आंखों में देखता सरगोशी में बोला और अपना कदम इसकी तरफ उठाया। दिल? वो इसे मुसलसल अपनी सिमत बढ़ते देख कर अचानक गैर मुतवक्का सी आंखों की वहशत से चीख उठी। तुम। जैकी ने नीची आवाज़ में कराहते इसकी कलाई को छोड़कर इसके जबड़े को मुट्ठी में जकड़ा। तौकी का खौफ से दिल सुनसुना उठा। वजूद में सर्द लहरें दौड़ गई इसकी इतनी जुर्रत पर। तौकी! दफ्तर नीचे से दिलावर की गुस्सीली आवाज़ आई। जैकी घबरा गया। अगर मुंह खोला तो अच्छा नहीं होगा। वो इसे झटके से पीछे धकेल कर एकदम सामने दीवार की तरफ भागा। तौकी! तौकी के चकरा कर ज़मीन बोस होने से पहले दिलावर ने भागकर इसके वजूद को बाहों में भरा। दिल। वो धुंधली नज़रों के सामने दिलावर का चेहरा देखती इसकी बाहों में झूल गई। क्या हुआ दिलावर? दिलावर की धाड़ से नीचे से खैरी भी भाग गया और दिलावर की बाहों में तौकी का वजूद देखकर वो चीख पड़ा। क्या हुआ एंजल को दिल? इसने खौफ से पूछा। जाकर वहां देखो। दिलावर ने दहाड़ते दीवार की तरफ इशारा दिया और तौकी की कलाई पर उंगलियों के सुर्ख निशान देखे। वो इसे लेकर नीचे भागा। क्या हुआ डीके? जैकी भागता हुआ नीचे से आया। दिलावर को ऊपर सीढ़ियों की तरफ भागते देखकर परेशानी से पूछा। जाओ जल्दी डॉक्टर को बुलाओ। इसने हुक्म दिया और सीढ़ियां भागते हुए तय की। जैकी तौकी की झूलती हुई कलाई को देखता गहरा सांस भरकर पलटा। इसे उम्मीद थी कि वो अब दिलावर से दूर रहेगी। तुमने अभी तक कोई वकील हायर नहीं किया? कल कोर्ट की पहली तारीख है। गाड़ी पार्किंग में रोककर ज़फ़र हैदरी व्हील चेयर पर अपनी बीवी को लॉन में ताज़ी हवा के लिए लाए फ़िरोज़ चुगताई के पास आ गए। हाँ मालूम है। वो हौले सर सर इस्बात में हिलाकर बोले। आओ बैठो वहाँ। गायब ही हो गए हो। फ़िरोज़ चुगताई ने सामने मौजूद चेयर की तरफ इशारा दिया। वो इसे सर हिलाकर शशर से आगे बढ़े। क्या तुम्हें केस नहीं लड़ना? एक चेयर संभाल कर मुकाबिल चेयर को संभालते फ़िरोज़ साहब से पूछा। केस लड़कर फ़ायदा? ना दिलावर है ना ही नवेरा। जो इंसाफ मिलना था वो मुझे सालों पहले मिल गया था। मैंने अपनी बेटी को खोया और खान साहब ने अपने बेटे को हिसाब बराबर। फ़िरोज़ साहब ने गहरा सांस भरकर कहा। ज़फ़र हैदरी तो सकते में आ गए इसकी मुँह बयानी सुनकर। तुम्हारा दिमाग ठीक है फ़िरोज़? कहाँ खोया है खान ने अपना बेटा? वो तो ज़िंदा है। ज़फ़र भड़क उठे इसके हारे इरादों से। क्या मतलब? पर तुमने तो कहा था दिलावर को तुमने इसकी महबूबा समेत। फ़िरोज़ चुगताई ने हैरत से खड़े होते ज़फ़र हैदरी से पूछा। वो लाजवाब होकर फ़िरोज़ के चेहरे को देखने लगे। मुझे जवाब दो ज़फ़र। इन्होंने आगे बढ़ते ज़फ़र साहब के कंधों को दबोचा। क्या करता मैं? वो फिर से ज़िंदा हो गया। बल्कि आज रात इसे आर्मी की तरफ से बहादुरी का इनाम भी मिलने वाला है। वो दिलशेर खान बना एक मस्जिद के मौलवी का बेटा कहलवा रहा है खुद को और हम में इतनी ताकत नहीं इसका राज़ फ़ाश कर दें। अगर करते हैं तो खुद फंसेंगे। अपने कंधे झटक कर वो गराते हुए बोले, चलो ठीक है, तुम मानते हो इसे सज़ा दे दी गई। चलो मुझे बताओ कौन सी सज़ा मिली इसे? सिर्फ बदनाम ही हुआ। एक माह, दो माह, पाँच माह जेल में रहा, इसके बाद गायब। क्या हुआ? तकलीफ मिली इसे? कुछ नहीं। हमने तो कुछ नहीं किया इसके साथ, सिर्फ बदनामी से बचने के लिए इसे मरा हुआ कहलवाया।
जिस तरह नवेरा तुम्हारी बच्ची थी, इसी तरह मेरी बच्ची थी। वो मुझे चाचू चाचू कहती थी। आज भी मेरी आंखों के सामने जब इसका मासूम चेहरा आता है, मेरा दिल तड़प जाता है। वो झूठा केस लड़ेंगे क्योंकि इनके पास अब बड़ा वकील है साहिल शाह, इनके पास पुलिस वाला है दरियाब खान, इनके पास सपोर्ट है बिजनेस टाइकून, इनकी मिनिस्टर फैमिली, इसके डॉक्टर बाप। अब हमारे पास क्या है? तुम एक थे बिजनेस टाइकून, तुमने अपना बिजनेस मैनेजर के हवाले कर दिया। वो केस लड़ेंगे, इसे दुनिया के सामने बेगुनाह साबित करेंगे और फिर वो डी के दिलशेर खान से दिलावर खान बनकर आ जाएगा। दुनिया इसकी वाह वाह करेगी और इस कहानी का डी एंड। इन्होंने अपने दिल की भड़ास गुस्से से निकाली। फिरोज साहब कुछ देर खामोश हो गए थे। ठीक है, मैं किसी वकील से आज राब्ता करता हूँ। इन्होंने गहरा सांस भर कर कुछ तवक्कुफ़ बाद बोले। इसकी ज़रूरत नहीं, तुम बस केस लड़ने के लिए खुद को तैयार कर लो। मैं तुम पर कोई आँच आने नहीं दूंगा, ना ही डिप्रेशन। तुम भाभी पर ध्यान दो, इन्हें संभालो। मैंने एक वकील से राब्ता किया है, वो कुछ देर में यहाँ पहुँचने वाला है। ज़फ़र साहब ने कहते इसके कंधे को थपथपाया और अपनी चेयर संभाल कर शम्मा बेगम को देखा। चलो ये भी सही है। मुलाज़मीन के आने पर इन्होंने ट्रे से सूप लेकर टेबल पर रखा और इसे दो कप चाय के बोले। ज़फ़र हैदरी फ़िरोज़ चुगताई को देखने लगे। इन्होंने मुस्कुराते हुए सूप का एक चम्मच भरा और नीम दराज बड़ी सी चेयर पर मौजूद अपनी बीवी के पास लाए। मुंह खोलो शाबाश, इन्होंने अपनी शरीक हयात से प्यार से कहा और ये पल वो था जब ज़फ़र हैदरी शशर किंग रह गए, जब इस साकत पड़े वजूद के मुंह ने हरकत की और इन्होंने मुंह खोला। फ़िरोज़ चुगताई ने खुशी से नम हुई आंखों से इनके मुंह में आहिस्ता से सूप भरा चम्मच डाला। What a surprise Firoz, ये ये कैसे हुआ? भाभी हरकत कर सकती है? खुशी से इनकी आवाज़ हिकला गई। हाँ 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 ये इस रब का करम है, दूसरा डॉक्टर तकवा ज़ैदी का ट्रीटमेंट और मेरी दिन रात की केयर का फल। फ़िरोज़ साहब खुशी से कहकहा लगाकर बोले। ये तो ज़बरदस्त है, दुश्मन से अगर फ़ायदा मिल रहा है तो इससे बड़ी बात क्या हो सकती है। तुमने मुझे नहीं बताया। इस पहली खुशी पर मिठाइयाँ बांट कर रब का शुक्र अदा करेंगे। इतने सालों बाद बिलाखिर भाभी ने ज़िंदगी की तरफ कदम लौटाए हैं। वो खुशी से नम हुई आंखों से बोले, बड़े जोश में थे। मैं तुम्हें बताने वाला था पहले दिन से, पर मैंने सोचा अगर तुम खुद आकर अचानक से देखो तो अच्छा है। अल्लाह मुझ पर मेहरबान हुआ है और ये सब रब से माफ़ियों की वजह से मुमकिन हुआ है, वरना मैं तो गुमराह हो चुका था। वो आहिस्तगी से गोया होकर रुमाल से अपनी बीवी के मुंह को साफ़ करने लगे। हाँ, ये वाकई ज़िंदगी का सबसे बड़ा सरप्राइज़ है। आखिरकार मेरे दोस्त की ज़िंदगी में खुशियों ने दस्तक दी है। दरियाब खान लड़की के माँ बाप से अलविदाई कलमात पढ़कर इन्हें जाने की इजाज़त देते अभी सर सीट से टिकाकर आंखें मूंद कर सुकून भरा सांस लेना चाहा, पर सुकून कहाँ था। क्या इसका चेहरा ठीक हो गया होगा? दिमाग में ख्याल आया। एक हफ्ते का टाइम कम तो नहीं होता। वो खुद ही जवाब देकर मुतमईन करने लगा। वो धीरे धीरे से अपनी चेयर को झुलाने लगा। इसकी बंद आंखों के नीचे अपनी बेसाख्तगी के कुछ पल लहरा रहे थे। मुआन दरवाजे पर दस्तक हुई जिस पर वो सर झटक कर सीधा हुआ। इसकी ड्यूटी का ऑफ टाइम था। Yes come in. अपनी कैप सर पर पहनते गन उठाकर चाबियां टेबल के दराज से निकालता हुआ खड़ा हुआ। एक ऑफिसर अंदर दाखिल हुआ। इसे सल्यूट करके साइड खड़ा हुआ। सर, आपसे कोई लेडी मिलने आई है, अंदर भेज दूं? ऑफिसर ने एहतरामन कहा। मेरा ऑफ टाइम है अब। घड़ी में वक्त देखते इसने ऑफिसर से कहा। यस सर, मैंने इस लेडी से कहा, पर इन्होंने जवाबन कहा कि बहुत दूर से बहुत मुश्किल से आई हैं।
तीन लड़कियाँ भी साथ हैं इनके। ऑफिसर ने दरियाब खान को देखते जवाब दिया। वो सुनकर चौंक गया। अच्छा जल्दी भेज दो इन्हें अंदर। इनके जाने के बाद पीए को भी भेज देना। इसने हुक्म देते अपनी चेयर वापस से संभाली। ओके सर। वो मुअद्दब सर हिलाकर सल्यूट करके वहाँ से बाहर निकला। दरियाब अभी सोच रहा था कि कौन होगा, तभी दरवाज़ा एक बार फिर नॉक हुआ। यस कम इन। इसने इजाज़त दी। ऑफिसर ने दरवाज़ा खोला। साथ आई तीनों लड़कियों और इस औरत के लिए। अस्सलाम वालेकुम सर। वो अधेड़ उम्र औरत अंदर दाखिल हुई। सामने ऑफिस रूम में बड़ी सी टेबल के सामने बैठे एसपी दरियाब खान को देखकर बोली। वालेकुम सलाम, बैठिए प्लीज़। इसने सामने रखी तीन चेयर्स की तरफ इशारा किया। दो लड़कियां इस औरत के साथ दरियाब खान के मुकाबल बैठी, जबकि तीसरी छोटी साइड सोफों पर जाकर बैठ गई। सर, इस अम्मा का कहना है कि इनके शौहर और जवान बेटा काफ़ी दिनों से लापता है। ना कॉल कर रहे हैं, ना कोई खबर। अचानक गुम हो गए हैं। ऑफिसर ने इनका सुनाया हुआ किस्सा दरियाब खान के गोश गुजारा। दूर बैठी छोटी सी लड़की चेहरा हाथों में छुपाकर रोने लगी। सामने बैठी इन दोनों लड़कियों की आंखों में आंसू आ गए। दरियाब ने सारी सूरत हाल देखते सामने बैठी औरत को बोलने के लिए इशारा दिया। सर, मेरे शौहर एक पहरेदार थे। आप जानते होंगे इन्हें किसी से कोई दुश्मनी नहीं हमारी। नौकरी करते थे, चार पैसे आते तभी घर चलता था। वो बात की शुरुआत करती रो पड़ी। पास खड़े ऑफिसर ने दरियाब के इशारे पर इन्हें पानी का गिलास थमाया। दरियाब चौंका ज़रूर था कि इस औरत का कहना आप जानते होंगे। इसने औरत को पहचानने की कोशिश की पर इसे तो याद नहीं आया वो कभी इनसे मिला था। फ़िरोज़ चुगताई के घर पर गार्ड थे। मज़हर नाम था इनका। सात आठ दिन पहले घर से निकले थे, फिर तो जैसे कहीं गुम हो गए। मेरा बेटा दिन रात काम करता पैसे जमा कर रहा था दुबई जाने के लिए, ताकि वहाँ जाकर नौकरी कर सके और बहनों का जहेज़ जमा कर सके। वो भी आठ नौ दिन से गायब है घर सर घर नहीं लौटे। हम गरीब लोग हैं, हमारी किसी से कोई दुश्मनी नहीं। अपना इज्जत का कमाते हैं, चार पैसे आते हैं और घर में चिराग होते हैं। मुझसे इंसाफ करें, मेरे जवान बेटे, मेरे शौहर को ढूंढ कर दें सर। वो औरत मुंह छुपाकर फूट फूट कर रोने लगी। सर प्लीज़ हमारी मदद करें, मेरे अब्बू को ढूंढ कर लाएं, मेरे भाई को ढूंढ कर दें सर प्लीज़। वो छोटी सी लड़की अपनी हिचकियाँ दबाकर अपनी सीट छोड़कर चलती हुई दरियाब के पास आई और किसी के समझे या ऐसा कुछ समझने से पहले वो दरियाब के पाँव पर बैठ गई। सर, हमें बहुत डर लगता है, ना अब्बू है ना भाई हैं। वो सिसकती हुई बोली। बेटा बेटा। दरियाब खान घबरा कर खड़ा हो गया और जल्दी से इस छोटी सी लड़की को ज़मीन से उठाया। सामने बैठी बड़ी लड़कियों ने अपने मुंह पर हाथ रखकर सिसकना शुरू कर दिया। दरियाब ने इस छोटी सी लड़की के सर पर हाथ फेरा, इसे पानी का गिलास मंगवा कर ऑफिसर के हाथ से लेकर पिलाया। वो तेज़ तेज़ हिचकियाँ ले रही थी। अगर आपके शौहर बेटा इतने दिन पहले से गायब थे तो आप आज क्यों आ रही हैं? इतने दिन कहाँ थी आप? क्यों गुमशुदगी की रिपोर्ट नहीं करवाई? इस लड़की को पास वाली चेयर पर बिठा कर अपनी चेयर संभालते दरियाब खान ने मुकाबल बैठी औरत को मुखातिब किया। हम तो कब के आने वाले थे, पर हम जब बाहर निकलते तो हमें धमकियों भरी कॉल आ जाती। वाहियात वाहियात किस्म की मेरी बे, मासूम बेटियों के लिए धमकियाँ आती। शौहर बेटा तो गायब हो गया, पर मुझ में अपनी बेटियों के बेआबरू होने की हिम्मत नहीं थी।
इसलिए खुदा को सताते इंतज़ार में रहे। आज भी बहुत मुश्किल से बाज़ारों की गलियों में घूमते घूमते यहाँ पहुँचे हैं, इसलिए शाम हो गई है। आप बेफ़िक्र रहें, अपने बेटे शौहर की तस्वीर दें और एक ऑफिसर के साथ जाकर रिपोर्ट दर्ज करवाएँ। इंशाअल्लाह जल्द ही कोई नतीजा निकलेगा। आप बहनों को लेकर आज घर जाएँ, कल सुबह मैं खुद आऊँगा तफ्तीश के लिए। दरियाब ने छोटी लड़की के सर पर हाथ रखते इनसे कहा, दो ऑफिसर की ड्यूटी आज इनके घर पर लगा दो। इसने इंस्पेक्टर को हुक्म दिया और इनके खड़े होने के साथ खुद भी खड़ा हो गया। ये लो, यहाँ से जाते हुए शॉपिंग कर जाना। इसने अपने वॉलेट से कुछ नोट निकाले और एक छोटी लड़की के हाथ में थमा दिए। मुझे पैसे नहीं चाहिए सर, मुझे अब्बू चाहिए, भाई चाहिए। हमें अकेले घर में डर लगता है, कोई हमारे कॉलेज स्कूल लेकर नहीं जाता, ना ही कोई सामान लाता है घर का। वॉलेट की पैसे लौटाते नफ़ी में सर मुसलसल हिलाती हुई रोती दरियाब के सामने हाथ जोड़ गई। इसकी हालत देखकर इसे अपना बाप याद आ गया और आंखें फ़ौरन से नम हो गई। बाप भाई तो इसके भी। सब ठीक है? वो मुस्कुराकर आंख दबाता हुआ बोला। हाँ, एली ने होटल के रूम का जायज़ा लेकर सर हिलाया। ये होटल तुम्हारी महबूबा के घर से सिर्फ तीस मील की दूरी पर वाक़ है, बॉबी ने अपने बाल बनाते हुए कहा। वो कैसे भागी? इसने सुनकर नज़रअंदाज करते इससे दूसरा सवाल पूछा। बॉबी ने एड़ी के बल घूम कर इसे देखा। सबकी बारी आराम से लिए, मेरी बारी आई तो साली चकमा देकर भाग गई। वो गुस्से से ब्रश दीवार पर मारकर बोला। सबकी बारी? एली ने ठिठक कर इसे देखा। सबकी बारी से क्या मुराद है तुम्हारा? वो इसकी तरफ लपकती गर्राई। आ हाँ, एहसान फरामोश मत बनो एली। इसके मारने वाले इरादे देखकर पहले से पीछे हुआ। बकवास मत करो बॉबी, मुझे बताओ क्या किया जैज़ी के साथ? वो टेबल पर लात मारकर चीखी। बताता हूँ, रिलैक्स। इसका बिफरा रूप देखते बॉबी ने इसे शांत करना चाहा। गॉड स्वेयर मैंने इसे अभी तक छुआ भी नहीं था, सिर्फ दीदार ही करता रह गया इसके हुस्न का। तुम्हें यहाँ भेजने के लिए बड़ी मेहनत लगी है। पाक वालों की सिक्योरिटी भी सख्त हो गई है। तुम्हारा फेक वीज़ा, फेक शनाख्त सब मैंने अकेले नहीं किया, बल्कि मेरे कुछ दोस्त शामिल थे जिन्होंने तुम्हारी लालच में ये सब किया था। पर तुमने हमें धोखा दिया और खुद के बदले अपनी बहन को दे दिया, वो चूंटी जैसी। आहा। खैर, इन्होंने तुम्हारी गद्दारी का इससे थोड़ा बहुत हिसाब लिया, फिर अपना अजर लेकर मुझे दे दिया। मैंने तबीयत बहाली के लिए इसे दो दिन रखा, पर जब मेरा वक्त आया वो मुझे चकमा देकर भाग गई। इसकी अभी बात मुकम्मल हुई थी जब एली की ज़ोरदार लात बॉबी के मुंह पर पड़ी। धोखा दिया है तुमने मुझे, एली को धोखा दिया है। वो इसे ज़मीन पर एक ही वार में बोस करती घुटना सीने पर रखकर इसके कानों के पर्दे फाड़ने वाली थी इसके भारी हाथों से जब वो बीच में ही चीखा। सोच लो, अगर तुमने मुझे कुछ किया तो हरगिज़ अपनी महबूबा को हासिल नहीं कर पाओगी। मैं अपनी मौत का ज़िम्मेदार पहले से तुम्हें ठहरा चुका हूँ। एली ठिठक गई। क्या मतलब? इसे समझ नहीं आई इसकी बात। वो उलझी तभी बॉबी इसे पीछे गिराकर खुद बदक कर पीछे खिसकता खड़ा हुआ। आहा, उड़ गए ना होश, अभी रुको। वो कहकहा लगाता अपना मोबाइल निकालकर कुछ ढूंढने लगा। Enter surprise for you.
स्वीटहार्ट। इसने आँख दबाई और मोबाइल की स्क्रीन इसके सामने की। एली ने देखकर झटके से इसके हाथ से छीना और सामने सफ़ेद लेटर को ज़ूम करके पढ़ा। ये मेरी लिखी हुई वसीयत है। इस वसीयत के मुताबिक एली कपाट्री के पीछे जा रहा हूँ। इसके बुलावे पर बमा तुम्हारे बुलावे के एस एस की प्रिंटेड कॉपी जमा करवाए। अगर मेरी इस दौरान मौत होती है तो मेरी मौत की ज़िम्मेदार तुम यानी कि एली कपाट्री होगी और मज़े की बात ये मैं अपने वकील के पास जमा करवा कर आया हूँ। ओ लाला। वो हंसते हुए पड़ता जाकर बेड पर गिरा। एली मोबाइल को घूरती दंग रह गई। तुमने इसे जाने कैसे दिया? इसका खौफ से दिल सुखड़ गया। किसे? बॉबी ने हैरान होते पूछा। जैजी को और किसे? वो गराती बोली। तुम्हें क्या लगता है अब तुम बच जाओगे? मोबाइल इसे मारकर वो चीखी। बताया तो था भाग गई। इसने गलीज़ गाली देते कराह कर सर को हिलाया। तो तुमने इसे तलाश क्यों नहीं किया? खौफ से इसका दिल बैठे जा रहा था। कैसे करता? वो भाग कर जाने कहाँ गुम हो गई थी। ऊपर से तुम्हारी बहन की गुमशुदगी के पोस्टर दीवारों पर लगने लगे थे। तो मैं क्या करता? भागना ही पड़ा। तुमने मैसेज कर दिया तो तुम गुम हो गई हो तो तुम्हारे लिए यहाँ आ गया। और shit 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 bastard. वो मुट्ठियाँ भेज गई। तुम्हें पता है अब तुम्हारा ये वसीयतनामा किसी काम नहीं आ गए अगर वो पेद्रू को मिल गई। वो पूरी कुव्वत से चीखी। आहिस्ता बोलो, ये रूम साउंड प्रूफ नहीं। बॉबी ने नागवारी से इसे टोका। Shut up, just shut up you bastard. वो इसकी बातों में नहीं आई। खौफ से यहाँ वहाँ चक्कर काटने लगी। तुम ख्वामख्वाह परेशान हो रही हो। इसकी ऐसी हालत ही नहीं थी कि वो जंगल को पार कर सकती। लग गई होगी किसी के हाथों और अब तक हलाक हो चुकी होगी। So don't worry, just chill. Shut up, just chill की औलाद। तुमने दो दिन आहनी माँ समझकर इसका ख्याल रखा। ये दो दिन तुम पर ना सिर्फ भारी पड़ेंगे बल्कि मुझ पर भी। वो दरिंदा है एक। अगर इसने इसकी हालत वैसी देख ली या जैजी ने हमारे बारे में बता दिया तो वो हमें नहीं छोड़ेगा। वो हवास बाख्ता बड़बड़ाई। तो इसका हल यही है कि तुम अपनी महबूबा को उठाओ और जल्दी यहाँ से निकल चलें। यू एस ए के बजाय कहीं और चलें। बॉबी ने लंबे चौड़े पैदरू का तसव्वुर करके झरझरी लेकर कहा। मैंने दिया है ना तुम्हें उसके शौहर का नंबर, भेज दो इस पर तस्वीर। ये लो मोबाइल। वो उतर कर इसके सामने आया और इसकी हथेली में मोबाइल थमाया। वो जैसे ही इसे धक्के देकर बाहर निकालेगा तुम इससे राब्ता कर लो और साथ लेकर निकल चलेंगे। एली ने सारी सोचें झटक कर मोबाइल थामा।